Hello dosto तो मैं आज आपको गाड़ी चलाना सिखाऊँगा। <clears throat> गाड़ी की कुछ ऐसी ट्रिक बताऊँगा जो कि आप फॉलो करके और आप अपनी गाड़ी चलाना सीख सकते हैं। ठीक है जी, ये है मारुति की स्विफ्ट गाड़ी है ये। और मैं बताऊँगा आपको कि कैसे ड्राइव करते हैं। अगर आप गाड़ी चलाना नहीं जानते तो मैं आपको गाड़ी चलाना सिखाऊँगा। आप मेरा वीडियो लास्ट तक देखें। मैं इसमें एक एक चीज़ आपको बताऊँगा कि फ़र्स्ट क्या है, किस चीज़ से स्टार्ट करना है, कैसे करके आप गाड़ी चलाना सीख सकते हैं। और फ़र्स्ट बात मेरी ये रहेगी आप लोगों से हाथ जोड़ के मेरा ये निवेदन है कि 18 साल से ऊपर के लोग ही गाड़ी चलाना सीखें जिनके पास लाइसेंस है। बगैर लाइसेंस वाले लोग गाड़ी चलाना ना सीखें प्लीज़, वो आपके लिए भी हानिकारक हो सकता है, रोड पर चलने वालों के लिए भी हानिकारक हो सकता है। तो जिनके पास लाइसेंस है वो ही गाड़ी सीखें, सबसे बेस्ट है वो। आप 18 साल से प्लस हैं तो आप गाड़ी चलाना सीखें, अच्छी बात है। और मैं आपको सिखाता हूँ कि कैसे सीखते हैं गाड़ी चलाना। ये स्टीयरिंग है, ठीक है जी। <clears throat> अगर आप इसको राइट काटोगे तो गाड़ी राइट में जाएगी, अगर आप इसको लेफ़्ट काटोगे तो गाड़ी लेफ़्ट में जाएगी। अगर आप स्ट्रेट चल रहे हैं तो इसको स्ट्रेट यूँ रखना है तो गाड़ी स्ट्रेट चलती रहेगी, ठीक है जी। अब आते हैं गियर पे। <clears throat> ये इसका गियर है। पहले आपको क्लिच दबाना है, नहीं मैं आपको पहले बताता हूँ क्लिच और ब्रेक के बारे में। <clears throat> ये आप देख सकते हैं, ये क्लिच है, ये ब्रेक है और ये एक्सलेटर है। ए बी सी, ये चीज़ आपको याद रखनी है। A B C, A for accelerator, B for brake, C for clutch. इस चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना है दोस्तों। जब भी गाड़ी स्टार्ट करो क्लिच दबाओ, गाड़ी स्टार्ट करो, गाड़ी को न्यूट्रल करो, पहले न्यूट्रल देखो गाड़ी न्यूट्रल है, न्यूट्रल करो, क्लिच दबाओ, गाड़ी स्टार्ट करो। फिर दूसरा सेकंड ये है कि आप जैसे ही गाड़ी स्टार्ट करते हैं, यह क्लिच है, क्लिच को दबाएंगे आप और गियर है ये, ऐसे इसको पूरा उस साइड पुल करके और आप फर्स्ट करेंगे, ये फर्स्ट हो गया। फर्स्ट होने के बाद आप देख सकते हैं हल्का हल्का पैर हटाना है, हल्का हल्का रेस देना है। हल्का हल्का पैर ये हटाएंगे आप क्लिच पे से, हल्का हल्का रेस पे पैर रखना है आपको। इस तरीके से मेंटेन करना है, ना तो गाड़ी झटका लेके बंद हो, ना तो गाड़ी <clears throat> एकदम से आगे भागे।
ठीक है दोस्तों, आपको हल्के से छोड़ना है और हल्के से रेस पे पैर रखना है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपको फिर से क्लिच दबाना है और इसको वापस लेकर आना है लीवर को, फिर से लेफ़्ट में पूरा पुल साइड करके इसको लेफ़्ट में और बिल्कुल साथ के साथ पीछे खींच के लाओ इसको। ठीक है दोस्तों, पीछे लेके आओगे आप, फिर वो ही दोबारा आपने दोहराना है कि हल्के से क्लिच छोड़ना है और हल्के से ही रेस देना है। और main चीज़ मैं एक चीज़ और बताना चाहता हूँ दोस्तों, गियर डालते समय आप नीचे ना देखें। बहुत सारे लोग होते हैं गियर डालते समय गियर की तरफ देखते हैं, ऐसे में हादसा हो जाता है क्योंकि आपका ध्यान होता है गियर की तरफ, इतने में गाड़ी आगे लग चुकी होती है। तो ये सिर्फ एक अंदाज़ा होता है, आपने गियर जो भी है अंदाजे से लगाना है। आप अपना एक हाथ अपना स्टीयरिंग पर रखो, दूसरा हाथ अपने गियर पे रखो। आप अपने सामने भी देखो कि आपके सामने कोई मेंटेन कितना है, कितनी दूर गाड़ी, कितना डिस्टेंस है, उसको देख के हल्की सी नज़र गियर पे मारो और गियर पे फर्स्ट गियर डालना है आपको। फर्स्ट गियर पूरा एक साइड करके फर्स्ट डालो, तुरंत अपना आगे देखो। अगर आपने जैसे ही <clears throat> slow slow आपकी स्पीड चल रही है टेन टू ट्वेंटी, चलते रहो चलते रहो, आराम से चलते रहो, सामने नज़र रखो आप अपनी। ठीक है दोस्तों, जब भी आपको ब्रेक लेना है, जैसे कि रेड लाइट आ गई है, आपने गाड़ी रोकनी है, फर्स्ट आपने क्लिच दबानी है। क्लिच दबाते ही ब्रेक दबाना है हल्का हल्का, क्लिच नहीं छोड़नी है, ब्रेक दबाना है। ब्रेक दबा के गाड़ी रुकेगी, क्लिच पे पैर रखा है आपका, गाड़ी को न्यूट्रल करो, क्लिच पे से पैर हटाओ और ब्रेक पे से ब्रेक को दबाओ। और ये है इसका हैंड ब्रेक, हैंड ब्रेक को खींच दो, आप गाड़ी को एक जगह रोक सकते हो। ठीक है दोस्तों, गाड़ी में बहुत कुछ होता है दोस्तों। पहले जो मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ, पहले आप इन चीज़ों को ध्यान में रखो, इनको समझो ठीक से किस तरीके से मैंने आपको बताया है। उसके बाद मैं आपको एक चीज़ और है, और भी बताऊंगा, जैसे साइड मिरर होता है, इसमें देख के गाड़ी चलाना सिखाऊंगा। ये वाला मिरर है, इसमें देख के गाड़ी चलाना सिखाऊंगा। ये दोनों साइड मिरर होते हैं, इन पे गाड़ी देख के चलाना सिखाऊंगा आपको कि आपको इन इन मिरर से कैसे गाड़ी चला सकते हो साइड हिस्से में देख के। ठीक है दोस्तों, और एसी एसी तो आप लोग जानते ही हैं एसी कैसे चलता है, एसी का तो मैं क्या बताऊं। सीट बेल्ट स्टार्ट करने से पहले फर्स्ट काम फर्स्ट काम आपका रहेगा जो रहेगा, सीट बेल्ट पहले लगानी है। आप भी लगाओ सीट बेल्ट, जो आपके बराबर में बैठे हैं वो भी सीट बेल्ट लगाएं। सीट बेल्ट लगाना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, सीट बेल्ट लगा के ही गाड़ी चलाएं ऑलवेज। ओके दोस्तों, और <clears throat> हम्म, मैं आपको बताता हूँ। और सीट अपने पहले एडजस्ट कर लें, चलते समय गाड़ी को चलाते समय सीट को एडजस्ट ना करें, सीट पहले ही एडजस्ट कर लें आपने, आपके मुताबिक सीट सीट को एडजस्ट कर लें, सीट बेल्ट लगा लें अपनी।
और जैसे मैंने आपको भी बताया था कि गियर को फ़र्स्ट गियर डालने पे मैं आपको अभी सेकंड गियर तक ही बताना, बता रहा हूँ। उसके बाद मैं आगे और वीडियो डालूँगा। आप मेरी सारी वीडियो देख के और भी अच्छी अच्छी मैं चीज़ें बताऊँगा। उसमें भी मैं सेकंड तक बताना चाह रहा हूँ ताकि आप अभी रोड पर चलना सीखें, उतरें, आपको पता चले सेकंड गियर में ही चलाएँ अभी गाड़ी। ठीक है दोस्तों, अभी आप सेकंड गियर में चलाना सीखो, उसके बाद भी मैं आपको और बताऊंगा, इसकी और Related video डालूँगा मैं इस पर। आप मेरे channel को subscribe कर लें, जिससे कि मैं कोई भी video डालूँगा तो उसकी सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। और स्टेयरिंग हर गाड़ी में नहीं होता एडजस्टेबल। स्टेयरिंग और सीट, अगर स्टेयरिंग किसी में एडजस्टेबल है तो स्टेयरिंग अपने मुताबिक कर लें, नहीं तो सीट तो आप अपने मुताबिक कर ही लें। पहले सीट अपनी जैसी करके आपको कंफर्टेबल हो उतने पर सीट को करें सेट और फिर गाड़ी को आगे चलाना सीखें। ठीक है दोस्तों, video कैसा लगा आपको? अगर video अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, channel को subscribe ज़रूर करें ताकि मैं, मेरा भी हौसला बना रहे कि मैं कुछ सिखाना चाहता हूँ लोगों को या कुछ मैं गलत बता रहा हूँ तो आप प्लीज़ मेरे channel पे कमेंट करके आप मुझे बता सकते हो। ओके दोस्तों, channel को subscribe कर लें और बहुत सारी भी चीज़ें हैं मैं जो आपको सिखाऊंगा, रोड पे किस तरीके से चलना है, हमें किस किस चीज़ों का ध्यान रखना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। Video ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो आप इसमें ये सारी चीज़ें फॉलो करें। मैं एक और video इसमें एक दो दिन बाद फिर अपलोड करूंगा, आप वो देख के और चीज़ें सीख लेंगे। ठीक है दोस्तों, thank you.